हेलो डियर्ज, वेलकम डू दो दो मिसन है नर्सिंग क्लासेज जैसा कि दोस्तों आपको पता है नोर्शेट के एक्जाम फॉर्म स्टार्ट हो गए है बहुत सारे लोगों को फॉरम बढ़ने में दिक्कत आ रहे है तो आपको इस वीडियो के माध्यम से मैं पूरा एक केंडियर्ट का फॉरम बढ़के पूरा डेमो बताऊंगा तो वीडियो के एंड तक आपको बने रहना है नए हैं मेमान हो सेनल पे तो सेनल को सब्स्राइब जरू करना है और साथ में इस वीडियो को आपके सभी दूस्तों के साथ सेयर करना क्योंकि हर नौर सेट में हर फॉरम में स्टुडेंट कापी गलती करते हैं और वो फिर बाद में इतना नर्वस होते कि एक्जाम तक उनके टेंजन जाती नहीं है तो इस फॉरम बढ़ने से पहले इस वीडियो को प्रॉपरली आप देखोगे तो आपका मिश्टक नहीं के बराबर होगा तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है इस गूगल पर आना है इसके बाद में एम्स की जो ओपिसल वेफसाइट है www.ms.ac.in पर जाना है इसके बाद में पहले वाले पर आम्स पर आपको क्लिक करना है जैसे इसके उपर क्लिक करोगे इसके बाद में यह रिक्रिमेंट लिखा हुआ है रिक्रिमेंट के उपर क्लिक करना है इसके पर क्लिक करना है रिक्रिमेंट के उपर जैसे आप रिक्रिमे आपको जो फोरम अप्लाई करना है वह करना है नोर से 2022 तो आपको क्या करना है नोर से 2022 जो पहले वाला है जो ब्लिंक हो रहा है इसके उपर आपको क्लिक करना है जैसे इसके उपर क्लिक करोगे तो आपको दो से दिखरी होगी एक न्यू रिजिटरेशन दूसरा अप्लिकेश यहां पे आपको one by one पूरी information डालना है फोरम आपको किसी cyber KP के पास बरवाना है या खुद के computer से फिलप करना है और अगर आप cyber KP से भी बरवा हो तो साथ में आपको पास में बैठना है account, SC, STK candidate, account data अपने खुद का देना है जब payment refund होगा last में तब भी आपके account में आएगा दूसरी बात, फोरम फिलप करने से पहले एक plain paper पे आप अपने को पूरा resume उस paper पे लिख दिजिए ताकि आपका दिक्कत नहीं हो जाएगा थर्ड बात, जो payment कर रहे हैं उसका भी receipt लेना है और जो final forum बरोगे उसका भी print लेना है selection के time में दोनों का जरूत रता है ये सबी सीज़े आपको द्यान रखना है maximum try ये ही करना की forum आपके computer से या किसी cyber KP के पास से बरवाना है लाकि पास में आपको बैठना है एक एक detail आपको सेक करना है ताकि आपका दिकत या आपका wrong या आपका mistake नहीं होए तो ध्यान रखे अगर आप Norset 2022 का exam दे रहे हो तो mission है nursing classes की Norset challenge test रिजोईन कर सकते हो जिसके अंदर totally 6000 Ncq है 48 test रहेगे price 399 और 48 test को अलग-अलग part में divide किया हुआ है सबसे पहले subject test image based test test और non-tech जो मैं तरिजनिक GKS पोर्षन वो अलग से और last में mega test Norset के लिए completely test list है और every Friday को mission है nursing classes की website फ्री test भी होता है तो हमारी website जरूर visit कीजिए mission है nursing classes की website है www.missionhighnurset.com अब आगे अपन बात करते है कि आपको क्या का detail डालना है तो सबसे पहले आपको किस के लिए आप forum apply कर रहे हो तो डालना है applying for nursing officer Norset इसके बाद में आपको इसके आया पर नाम डालना है आप नाम डालने के बाद में आपको अपने फदर का नाम डालना है फिर आप फिर आपके मदर का नाम डालना है फिर आपको category डालना है category में मैं OBC के category डालके आपको सिखा रहा हूँ HTSC के लिए कोई प्रॉलब वाली बात नहीं है क्योंकि उनका पूराना certificate भी सेल जाता है और general candidate के लिए certificate अफ्लोड करने के जुरूद नहीं EWS और OBC के जो candidate है उनको क्या करना है कि आपको certificate आपके financial year का होना चाहिए मतलब 1 April 2022 के बाद का आपका certificate होना चाहिए तो इस OBC के उपर आप click कर दोगे इसके बाद OBC के उपर click कर दोगे अगर आप आज forum fill up कर रहे हो certificate नहीं बना हुआ है तो आपको certificate number नहीं डालना है क्योंकि आपको अलड़ी optional दे रखा है तो आपको क्या करना है optional पर click कर देजे कुछ भी नहीं डालो कर दो चल जाएगा लेकिन जिन लोगों ने certificate नहीं बनाये है certificate बनाने के लिए डाल दो चार-पांस निन में बन जाएगा forum अभी आप fill up कर सकते हो इसके बाद में आप PWD हो PWBD का मत होता जो physical handicap है और आपके पास अगर certificate है properly तब आपको yes करना है otherwise करना है no इसके बाद में आपको domicile कहां का है तो आपको domicile क्लिक करना है कि आप कौन से इस्टर से बिलोग करते हो राजिस्तार, लक्सदीप, मध्यपदेश, महाराष्टा ओडिसा, राजिस्तान तो जैसे इसके पर क्लिक करेंगे इसके बाद में आपको ID proof क्या लगाना है कि इन में से कोई भी ID proof आप लगा सकते हो इसके बाद में आपको जो नमबर है वो नमबर भी डलना और जो ID proof आप यहां लगाओगे वो exam के time में आपको वाँ पे दिखाना भी है तो वो ही लगाना जो आपके पास में available है जिसका original copy इसके बाद में आपन बात करते है कि place of issue इंडिया और date, valid deal यह optional है आपको जो optional है उसको फिलप नहीं भी करोगे तो चल जाएगा फिर are you government employee क्या आप पहले से government employee हो yes or no अगर आप government employee हो तो आपको department से NOC भी लाना पड़ेगा NOC का भी पारवादन बता देता हो कि आपकी department को आपको intimate करना है कि मैं forum fill up कर रहा हूँ ताकि अगर आपको selection भी हो गया तो आपको technical resignation मिल सकता है इसके बाद में आप मिया पे में NOC कर दूँगा इसके बाद में आप ex-rishman हो क्या तो yes या no तो NOC कर दिजी इसके बाद में आपको data birth डालना है data birth वही डालना है जो आपका correctly है और 10 की markset में है इसके बाद में आपको क्या डालना है mail ये female यहाँ पे डालना है जैसे आप data birth डालोगे data birth में आपको वही डालना है जो right है इसके बाद में जो सबसे important portion email ID और mobile number email ID और mobile number जो आपका running condition में है वही डालना क्योंकि बहुत सरे student को बाद में दिखके आता है सब मेरे password नहीं आ रहा है या मेरे को mail का नहीं आ रहा है तो बाद में problem हो सकती है तो email ID mobile number वही डालना है जो आपके mobile में running है और at list अगले नोर सेट टक आपका phone number वही रने वाला है इसके बाद में आपको email ID डाल देजे email ID, mobile number या जो भी आपका personal data है में share नहीं करो और आप भी किसी के साथ share मत कीजे क्योंकि ये अपने personal data रहता है इसके बाद में option आता कि आपका कोई mobile number alternate है वो भी डाल सकते हो ये आपके लिए बनी पीसे लिए है इसके बाद में आपको click करना है जैसे click करोगे इसमें रिखना है save and proceed exit नहीं करना है proceed करना जैसे आप save and proceed करोगे ये ID अभी आपको सुझा हो रहा होगा एक message के मादिम से इसको आपको link के रखना है और आपके email ID पे भी चले गए होगे आपके mobile number पे भी message आगया होगा तो इसको क्या करना है आपको click करना है इसके बाद में आपका जो पहला step पहला step complete हो गया है इसके बाद में जो दूसरा step आपको fill up करना है अब एक छोटा side ना थकान होनी चाहिए ना हार होनी चाहिए जीतने की जित्ती और यह जिद आपकी बरकरार रहनी चाहिए इसी जिद को बरकरार करने के लिए mission आई लेकरा है आपके लिए बेस्तरीन कॉम्बो प्लान जी हाँ एक बेस्तरीन कॉम्बो प्लान जिसमें आपको complete study material मिलेगा आपके Northshare 2022 M's Northshare 2022 nursing officer recruitment के लिए जिसमें आपको mission परिचारी का book मिलेगी जिसमें complete nursing subject की थोरी मिलेगी second book mission old paper जिसमें आपको 2015 से 2022 तक के पूरे पुराने papers with solution आपको मिलेंगे third book की बात करूँ तो mission non-tech जिसमें आपके all non-tech non-tech subjects जहां से आपके 20 questions आने वाले हैं इसके लावा आपको 25 प्रेक्टिस मोग टेस्ट मिलेंगे जिसमें most selective and important mcqs only most selective important mcqs 25 mcqs जो आपको 25 प्रेक्टिस में मिलने वाले हैं इसके लावा आप online website प्रो जाकर online टेस्टिस भी जोइन कर सकते हैं एक पूरा भेतरीं combo प्रान है जो आपके note share 2022 के exam को क्रेक्ट करने के लिए असान बनाएगा तो दोस्तों देर किस बात की आज सी तकी जो screen प्र mobile नमर देख रहे हैं उस पर आप जाकर वोड़सप या website विजिट करके order कर सकते हैं और note share 2022 के exam को fight कर सकते हैं with mission आई ठीक दोस्तों जेहिन old password डालो जो आपके mail पे गए होगे new password रख दिजे इसके बाद में confirm password भी रख दिजे इसके बाद में आपको करना है update जैसे ही आप update करोगे update करने के बाद में आपका password successful change हो गया है kindly login कर सकते हूं new password लगा के यह पर step complete हो जाता है इस यह आपका step complete होगा registration का तो registration कैसे करना है वो पूरा process समझ गया होगे अभी आगे का form आपको फिलब करना है आगे के form के लिए आपकी जो candidate ID आपके mail पे गई थी mobile message में भी आई है और आप बहाँ पे place भी गया है था message तो वहाँ से आप ले सकते हो password आपने जो नया password क्या रखा वो लिकिए enter capsa capsa properly use करना उसके बाद login करना है in between in feature आप अगर फिर भी आपके password भूल जाते हो तो यहाँ पर forget password की available है तो वहाँ से आप forget भी कर सकते हो लाकिन password generally change नहीं करना है और एक जो fixed password है वही रती है फिर आपको क्या करना है password ID password लगा के login करना है जैसे आप ID password डालके login करोगे इसके बाद में जो आपकी पूरी detail है वो खुल जाएगी detail खुलने के बाद में जो निचे की detail है वो incomplete आएगी जो अपने step first fill up किया है वो clear आएगा remaining unclear आएगी पूरा data मैंने अपना privacy के विज़े से hidden किया हुआ है लेकिन आपको भी अपनी information hidden रखने है इसके बाद में क्या करूँगा qualification and address detail fill up करूँगा qualification or address detail के अंदर क्या fill up करूँगा कि मेरा qualification क्या है qualify exam क्या क्या है तो आपका BAC nursing है GNM है और post basic है कोई भी आप डाल सकते हो अगर GNM डालोगे तो साथ में आपको expense का भी add करना है तो मैं GNM का मादियम से बताऊँगा तो क्योंकि post basic के लिए और BAC nursing के लिए आपको expense add करने के जरूद नहीं है तो यह process आपका नहीं होगा जो expense add करना वाला process नहीं होगा तो अब जैसे GNM के उपर click करूँगा इसके बाद में आपको pass और कौन सी university से किया है तो जिस state की council से अपने क्या council का नाम लिखना है college नाम लिखना है admission का date लिखना है approximately और passing years इसके बाद में आपको अपकी registration number यह सीज सबसे important है आपको अपने registration number अच्छे से लिखना है कि last year बहुत सार इस्टुएंट की mistake होई थी फिर बाद में में से जाता है से अपने गलती किया तो आपका जो RN number है वो यहाँ पे डालना है और RM number यहाँ पे डालना है इसके बाद में आप कौशी council से belong करते हो यहाँ पे select करना है और इसके बाद में आपको अपने यह council का नाम लिखना है और आपका registration कप जारी हुआ है वो लिखना है यहाँ पे लिखना है इसके बाद में निचे आपका address डालना है अगर आपका permanent address और corresponding address मतलब present address और permanent address दोनों अलग-अलग है उस condition दोनों आपको अलग-अलग फिल करना है इसके बाद में आपको save and proceed अभी आपका step to complete हो गया अब step third के अंदर आपके पास expense detail है यह नहीं है यह GNM candidate के लिए mandatory है remaining candidate अगर no भी करेंगे तो कोई सुनी है तो आपके पास में अगर नहीं होगा तो form आप पिल अपने कर पाऊगे experience आपका registration date के बाद का होना चीए बहुत सर्टुएंट की माइंड में doubt है कि असा internship वाला जूड सकता है क्या नहीं जिस दिन आपका registration आ गया है उसके बाद का आप जोड सकते हो इसके बाद में आपको क्या करना क्लिक करना है और आप कहां पे काम करते थे designation क्या था employee type क्या था कब से आप start क्या कब तक थे total कितने दिन हो रहे हैं अगर आपने एक से अधिक काम क्या है तो वह भी लिख सकते हो उसका कोई सुनिए आपका छे मैन इदर से क्या छे मैन इदर से क्या छे मैने ऐसे करके भी आप two year का experience कर सकते हो इसमें कोई सुनिए तो पीसमें आपको total fill up करना है suppose जैसे आप organization का name करना है तो आपको complete होने की जरूत नहीं है आपको others पर click कर लोगे तो भी आपका काम हो जाएगा इसके बाद में same to same process आपको save and next करना है जैसे आप save and next करोगे इसके बाद में अलग process कुल जाएगा इसके बाद में अगर आपको एक से अधिक जोड़ना है तब आप add कर सकते हो और अधिक जोड़ना है तब आप add कर सकते हो कुछ delay भी करना है कुछ delay भी करना है तो delay कर सकते हो ये forum में कुरा dummy बर रहा हूँ इसमें मेरा personally कोई भी correct detail नहीं है ठीक है क्योंकि मुझे forum फिलप करना नहीं है मैं सिर्प student के लिए dummy परम फिलप कर रहा हूँ इसको आप cancel कर दो इसको आप cancel कर दो इसके बाद में आपको क्या करना है save and proceed जैसे save and proceed करोगे इसके बाद में step 3 आपका complete हो गया step 4 start हो जाएगा इसके बाद में आपका payment का process आ जाता है 4th step payment payment के बाद में CT source होगा इसके बाद में आपको अपना photo और signature अपलोड करना है तो यहाँ पे payment के लिए आपको pay and government online करना है payment आप credit card से कर सकते हो debit card से कर सकते हो internet banking से कर सकते हो रिपेश ही कर सकते हो जहाँ से आपको appropriate लगे वहाँ से कर सकते हो बट मैं personally आपको internet banking के लिए suggest करूँगा चुकि यहाँ पे payment failure की possibility कम से कम रती है तो जैसे मैं internet banking से payment करूँगा यह payment कर रहा हूँ तो अभी अपना 4th step complete हो गया जैसा भी पहले भी मैंने बताया कि आपको payment किसके तुरू करना है internet banking के माधिव से करना है ताकि आपका payment फैले रहनी होगा maximum लोगों का जो लाश्ट तीन-चार दिन में फोरम फिले पके maximum लोगों के payment फैल हो गए मतलब 24 और वेट करना पड़ा है यहाँ पे मैं आपके समने पहली बारी कर रहा हूँ पहली बारी अपना successful हो गया तो step 4 complete होता है अब step 5 की तरफ process करेगे इसके बाद में एक सोटा side इसके बाद में आपको center select करना है center select दोस्तों द्यानपूर अभीक से द्यांचे करना है कि एजम सक्तम्बर में होगा और सक्तम्बर में में मेरे लिए क्या convenient रहेगा सपूज आप जो आप दिल्ली में कर रहे हो और सक्तम्बर में आप राजिस्तान आ रहे हो या आप बोपाल जा रहे हो तो उस condition में center वही लेना जो आपके घर के पास में है तो यहाँ पर मैं center select कर दूँगा कि कौन्चे street का आपको center से सपूज महाराष्टर का कर सकते हो या कई किसी भी cities का कर सकते हो according to आपको जैसे अप्रिवेट लगे तो तीनो center में ने फिलप कर दिये तीनो center की preference आपको properly रहनी है इसके बाद में save and proceed यह आपका 5 step complete हो जाएगा जैसे 5 step complete हो जाएगा इसके बाद में आपको लेना है 6 step 6 step में सबसे important यह step है इसमें आपको दियान रखना है photo 6 महिने से पूराना नहीं होना चीए और यह ली पूराना नहीं होना चीए background white होना चीए photograph बिलकुल blood नहीं होना चीए दोनों कान properly आपको दिखना चीए आगे से कोई देखने पे और size proper होनी चीए तो यह सब से आपका appropriate होने के बाद में आपको photo upload करना है इस photo के बाद में signature में भी वही चीए white paper पे आपको signature करना है blood नहीं होना से बहुत से student का क्या करते है वाट्सप से किसी को पेश दे तो बहुत blood होता है तो आगे जाके problem rate कर सकते है और आपका size उसके according होने से जैसा बताया है और signature माइन होना चीए यह सब detail fill up करने के बाद में आपको जाना है आपको thumb एक white paper के thumb देना है thumb आपको upload करवाना है तो dear next step 6 के अंदर आपको photo upload करना है इसके बाद में आपको signature upload करना है इसके बाद में आपका thumb upload करना है photo में आपको size का द्यान रतना है photo कैसे आपको test करना है A4 size के paper लेना है वहाँ पे आपको photo chip काना है फिर ही skin करना है photo की size 50-100 kb की 20 में होनी चीए same उसी पर करकर के आपके जो signature है signature का भी ध्यान रतना है उसकी भी size 20-100 kb की 20 में होनी चीए आपको signature capital letter में विल्कुल नहीं करना है overwriting नहीं करनी है एक्दम अच्छे से signature होनी चीए और last में आपका thumb लगाना है thumb left thumb भी लगाना है ठीक है एक बार upload करने के बार वापस change नहीं कर पाऊ गए इसलिए आपको properly ही लगाना है इसके बाद मैं save and next किया और यह फिर प्रोसेस हो गया पर last में क्या होगा यह आपका पुरा form हो गया एक बार फिर से देख लिजिए दो बार देख लिजिए तीन बार देख लिजिए submit के पहले आपको फोरम को एक दो बार देखना है complete आपको read करना है कई बड़ भी आपने problem तो नहीं किये और उसके बाद में आपको submit कर लेना है तो आपको अभी से ज्यान अटना है तो यह पुरा form का फिर भी कई रिक्कत आता है तो mission high nursing classes की workshop number है वहाँ पे आप skins out लेके बेज़ दीजिए हमारी team आपका definitely help करेगा thank you dear all the best mission high nursing classes की test is available है आप join कर सकतो एक complete practice test जो no set के purpose से बनाए है और mission high nursing classes की image best books भी available है जिसको process कर सकतो जिसकी price बिल्कुल कम है सबी books का sample video देखने के लिए हमारे whatsapp number पे message कर सकते है thank you dear all the best